हेलो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि WordPress में लॉगिन पेज पे कस्टम लोगो कैसे सेट करते हैं और इस वीडियो में हम देखेंगे कि फीचर्ड बैनर कैसे बनाते हैं। फीचर्ड बैनर लाइक जैसे ये हमारा होम पेज है, इस पे जो अभी बैनर आ रहा है वो हमने एडवांस कस्टम फील्ड से बनाया था, ठीक है। और अगर मैं कॉन्टैक्टस पेज पे जाता हूँ तो यहाँ पे हमारा कोई बैनर नहीं है अभी, तो यहाँ पे हम बैनर बनाएंगे और वो बैनर हम सिर्फ इनर पेजेस के लिए बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि होम पेज पे हमारा ऑलरेडी बैनर आ रहा है। तो क्या होगा कि जैसे ही मैं कॉन्टैक्टस पेज पे जाऊंगा, यहाँ पे हम जो बैनर बनाएंगे उसके लिए एक डिफ़ॉल्ट इमेज सेट करेंगे। वो डिफ़ॉल्ट इमेज तब तक रहेगी जब तक हम बैकएंड पे जो हमारे पास featuredimage की ऑप्शन होती है यहाँ पे, यहाँ पे अगर यहाँ पे आपने कोई इमेज सेट नहीं की है तो हमारी डिफ़ॉल्ट इमेज आएगी, और जैसे ही आप यहाँ पे कोई इमेज सेट कर दोगे तो हमारी डिफ़ॉल्ट इमेज featuredimage के साथ रिप्लेस हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। चलते हैं हमारे एडिटर में। यहाँ पे अब क्या है कि जो हमारा हेडर है ना, यहाँ पे जो हेडर है हमारा वो सारे पेजेस पे अभी अवेलेबल है, तो हम अपना कोड हेडर में ही लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारी चाइल्ड थीम है, चाइल्ड थीम के अंदर हमारा हेडर है। यहाँ बिल्कुल लास्ट पे हम अपना कोड लिखेंगे। चलिए देखते हैं। यहाँ पे मैं पीएचपी स्टार्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं पीएचपी क्लोज कर देता हूँ और यहाँ पे मैं कंडीशन लिखूँगा कि अगर हमारा होम पेज नहीं है, लाइक जैसे ये हमारे पेजेस हैं, यहाँ पे हमारा होम पेज फ्रंट पेज पे सेट है, ठीक है। तो हम लिखेंगे अगर आ, अगर हमारा फ्रंट पेज फ्रंट पेज नहीं है एंड होम पेज नहीं है, ठीक है, सॉरी, ठीक है, अगर हमारा फ्रंट पेज नहीं है और होम एंड होम पेज नहीं है तो फिर हमारा कोड शो हो जाए। आ, इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे यहाँ पे करली स्टार्ट करूँगा और यहाँ पे मैं अगेन पीएचपी स्टार्ट करूँगा और पीएचपी क्लोज कर दूँगा और यहाँ पे करली ब्रेसेस बंद कर दूँगा, ठीक है, क्योंकि इसके बीच में हम अपनी एचटीएमएल लिखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं फ़िलहाल अभी डिव डाल देता हूँ एक और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं फीचर्ड बैनर, ठीक है। चलिए चेक करते हैं कि हमारे कॉन्टैक्टस पेज पे कुछ शो हुआ है या नहीं हुआ। ये देखिए यहाँ पे फीचर्ड बैनर आ गया है और हमारे होम पेज पे ये आ रहा है नहीं, तो देखिए यहाँ पे फीचर्ड बैनर नहीं आ रहा, तो हमारा कोड बिल्कुल सही चल रहा है। तो अभी कॉन्टैक्टस पे हम क्या करेंगे, जो हमारा अभी होम पेज पे जो बैनर आ रहा है उस पर हम राइट क्लिक करेंगे, इंस्पेक्ट करेंगे, तो ये हम सारा बैनर वाला कोड पिक कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे इसको, और जहाँ पे हमने ये एचटीएमएल डाली है यहाँ पे इसको यहाँ से रिप्लेस कर देंगे।
ठीक है। और अभी मैं अगर रिफ़्रेश करता हूँ अपने कॉन्टैक्टस पेज को तो वहाँ पे हमारा बैनर आ गया है, लेकिन हमने इसको डायनामिक करना है। ठीक है, तो डायनामिक करने के लिए मैं यहाँ पे कोड लिखूँगा थोड़ा। आ, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेता हूँ featuredimage यूआरएल, और यहाँ पे हमारा एक फंक्शन होता है गेट दी, अगर हम गूगल में सर्च करते हैं गेट थंबनेल यूआरएल, तो ये फंक्शन होता है WordPress का। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, गेट दी postthumbnail यूआरएल। ठीक है, ये हमारा फंक्शन होता है। इसके अंदर हम हमें चाहिए एक तो हम आईडी गेट करेंगे इसकी, गेट दी आईडी, और वो हमें उसका साइज़ हमें फुल में चाहिए। ठीक है, फुल साइज़ चाहिए उसका हमें। तो अभी हमें हम देखते हैं कि ये जो हमारे पास वेरिएबल है इसमें हमारे पास क्या आ रहा है। मैं इसको इको करवा देता हूँ यहाँ पे और मैं चेक करता हूँ कि हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पे। मैं रिफ़्रेश करता हूँ कॉन्टैक्टस पेज को। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पे हमारे पास कुछ भी इको नहीं हुआ है, क्योंकि अगर हम इसको कॉन्टैक्टस पेज को एडिट करते हैं और यहाँ पे एक इमेज सेट करते हैं कॉन्टैक्टस पेज के लिए, ये वाली इमेज मैं यूज़ करूँगा। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे featuredimage सेट कर दी है, पेज को मैंने अपडेट कर दिया। उसके बाद जब मैं इस पेज को रिफ़्रेश करूँगा अभी, देखिए हमारे पास यहाँ पे यूआरएल आ रहा है कॉन्टैक्टस का। ठीक है, क्योंकि हमने featuredimage सेट कर दी है तो उसका यूआरएल आ गया हमारे पास। ठीक है, तो अभी मैं इको को रिमूव कर दूंगा और यहाँ पे जो ये यूआरएल डाला हुआ हमने, स्टैटिक यूआरएल डाला यहाँ पे, उसको मैं यहाँ पे पीएचपी स्टार्ट करूँगा, पीएचपी क्लोज करूँगा और यहाँ पे इको करवा दूंगा उस वेरिएबल को। मैं फिर से रिफ़्रेश करता हूँ पेज को, तो ये देखिए हमारा जो featuredimage हमने बैकएंड पे सेट की है वो यहाँ पे आ गई है। लेकिन इन केस मान लीजिए कि यहाँ से मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, featuredimage को मैंने डिलीट कर दिया और पेज को मैंने अपडेट कर दिया, उसके बाद उसके बाद मैं पेज को रिफ़्रेश करता हूँ तो क्या होगा, हमारी featuredimage शो नहीं हो रही है क्योंकि हमने बैकएंड से डिलीट कर दी है। तो यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट में सेट डिफ़ॉल्ट में जानी चाहिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पे अब डिफ़ॉल्ट में सेट करूँगा। मैं मैं कहता हूँ कि अगर if featuredimage URL नहीं है तो क्या हो, उस वेरिएबल में जो हमारी इसके अंदर एसिड्स के अंदर ना मैंने एक इमेज रखी हुई है, ये ये माउंटेन करके, माउंटेन्स, ठीक है। इसको कॉल कर लेते हैं, इसको हम अपने डिफ़ॉल्ट इमेज सेट कर देते हैं जो कि होम पेज पे भी यूज़ हो रही है। तो मैं लिखूँगा get style sheet directory URI और कंकैटिनेट कर दूंगा यहाँ पे मैं। आ, ये इमेज इमेज हमारी पड़ी है एसिड्स इमेजेस के अंदर, एसिड्स इमेजेस इमेजेस और उसका नाम है माउंटेन्स डॉट जेपीजी, ठीक है। इसको मैं यहाँ क्लोज़ कर देता हूँ और अब चेक करते हैं कि यहाँ पे हमारे कॉन्टैक्टस पेज पे यहाँ पे कोई इमेज आई है या नहीं आई है। तो देखिए यहाँ पे इमेज आ गई है, ठीक है। अब मैं आपको एक नया पेज बना के दिखाता हूँ, अबाउट अस का पेज बनाते हैं हम एक नया, ठीक है। अभी मैं इसको भी अपडेट कर देता हूँ, ये है ना, ये भी हमारा डायनेमिक आना चाहिए, welcome to move2career जो लिखा हुआ है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे जो हमारा ये लिखा हुआ है इस पर हमारा पेज का नेम आना चाहिए, टाइटल आना चाहिए। तो यहाँ पे भी मैं पीएचपी स्टार्ट करूँगा, पीएचपी क्लोज़ करूँगा और यहाँ पे मैं लिख दूँगा दी टाइटल। देखते हैं यहाँ पे क्या हुआ। यहाँ पे देखिए ये कॉन्टैक्टस पेज है तो यहाँ पे कॉन्टैक्टस आ गया है, ठीक है। उसके बाद मैं अब एक नया पेज क्रिएट करता हूँ यहाँ पे अबाउट अस के नाम से, ऐड न्यू पेज, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अबाउट अस। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ this is about us page और इसको मैं पब्लिश कर देता हूँ। पब्लिश करने के बाद मैं यहाँ पे Website पे इसको रिफ़्रेश करता हूँ। यहाँ पे हमारा अबाउट अस का लिंक नहीं आया है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे अपीयरेंस में जाते हैं और यहाँ पे मेन्यू में जाते हैं। जैसे ही हम मेन्यू में गए तो ये वाला पेज मैं ऐड कर देता हूँ यहाँ पे, ऐड टू मेन्यू, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ, यहाँ पे सेव मेन्यू कर देता हूँ मैं। सेव मेन्यू हो गया। अभी मैं रिफ़्रेश करता हूँ इसको, तो ये देखिए अबाउट अस का लिंक आ गया यहाँ पे। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए अब क्या हुआ, जैसे अब हमारा ये टाइटल ये भी डायनामिक हो गया है, ये पीछे इमेज आ रही है हमारी, जो वो स्टैटिक इमेज हमने सेट की है वो आ रही है, ठीक है। अब मैं अगर इसको अबाउट अस वाले पेज को एडिट करता हूँ यहाँ से, तो डिफ़ॉल्ट इमेज हमारी ये वाली आएगी, सॉरी, तो डिफ़ॉल्ट हमारी पेज इमेज हमारी ये वाली आएगी। और अगर हम बैकएंड पे जाके सेट कर देते हैं, यहाँ पे मैं सेट कर देता हूँ दोबारा, यहाँ पे मैं ये वाली इमेज सेट कर देता हूँ और अपडेट करता हूँ। अपडेट होने के बाद हम क्या होगा कि पेज को रिफ़्रेश करेंगे जैसे ही, तो हमारी ये वाली इमेज आ गई है। ठीक है, तो ऐसे हम अपना एक फीचर्ड बैनर बना सकते हैं इनर पेजेस के लिए। यहाँ पे हम डिफ़ॉल्ट इमेज भी सेट कर सकते हैं। इसके लिए हमने जो डिफ़ॉल्ट इमेज एक बार रिमूव कर दी थी कॉन्टैक्टस के लिए, यहाँ पे मैं दोबारा सेट कर देता हूँ ये वाली image, set featuredimage, update. ठीक है, और यहाँ पे मैं पेज को रिफ़्रेश करता हूँ तो देखिए ये हमारा कॉन्टैक्टस पेज हो गया। यहाँ पे हमारा टाइटल भी डायनामिक हो गया और बैक एंड हमारी बैकग्राउंड इमेज भी आ रही है। और अबाउट अस पेज पे जाते हैं तो यहाँ पे हमारी दूसरी इमेज आ रही है और ये हमारा टाइटल भी डायनामिक हो गया है। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको पता चल गया कि फीचर्ड बैनर कैसे बनाते हैं और उसको डायनामिक कैसे करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, आई हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का अपडेट आपको मिल सके। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.